नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों के लिए जुलाई का मंथ कैसा रहेगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, मित्रों से गुजारिश करूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करूँ यूट्यूब पर वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। मिथुन राशि, मिथुन लगन के जातक, लगन का स्वामी बुध और फोर्थ हाउस का स्वामी बुध राहु और सूर्य के साथ लगन में, गुरु टेंथ हाउस का स्वामी, सेवंथ हाउस का स्वामी वक्री होकर केतु के साथ सेवंथ हाउस में, शनि भाग्य का स्वामी वक्री होकर आपके एट्थ भाव में गोचर कर रहा है और शुक्र ट्वेल्थ एंड फिफ्थ भाव का स्वामी होकर ट्वेल्थ भाव में ही गोचर कर रहा है। इस महीने आपके लिए कुछ खास नहीं दोस्तों, आप तनाव में रह सकते हैं। इसके साथ ही आप अपने अंदर ऊर्जा की कमी भी महसूस कर सकते हैं। ऐसे में आपको अपनी सेहत को लेकर कुछ ध्यान रखना होगा। उदासीनता इतनी होगी कि आप अपने कार्य में भी पूरी तरह से मन नहीं लगा पाएंगे, जिसका असर आपके प्रदर्शन पर पड़ेगा। आपका बना बनाया इमेज खराब हो सकता है इस मंथ। इस स्थिति में आपको अपने काम पर विशेष ध्यान देना होगा। बात व्यापार की करें तो इस मंथ में आपको व्यापार में कुछ खास लाभ होता नहीं दिखाई देगा, परंतु आय होगी। आप अपने व्यापार को बढ़ाने की योजना इस समय में बना सकते हैं। फाइनेंस के लिए मंथ ठीक नहीं, आपको फाइनेंस थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है। इस समय आपको किसी को भी धन देने से बचना चाहिए। निवेश करते समय थोड़ा सा सचेत रहें। वृद्धि का भी संकेत है, क्योंकि आय का एक नया कोई सोर्स जो है आपके बनेंगे। प्रेम परिवार की बात की जाए तो ये मंथ आपके प्रेम के लिए सही संकेत दे रहा है। साथी के साथ चल रहा विवाद शांत होगा। कोल्ड वार की समाप्ति की घोषणा भी हो सकती है। प्रेम में मजबूती आएगी। जो अब तक अकेले हैं उन्हें कोई मिल सकता है, परंतु इसका आभास आपको स्वयं करना होगा। परिवार के लिए समय ठीक है, आपको अपने परिवारजनों का सहयोग मिलेगा। इसके साथ ही आप परिवार के सदस्यों के साथ कुछ नया करने की भी सोच सकते हैं। विवाहित जातकों के लिए समय अनुकूल, स्टूडेंट्स के लिए समय मेहनत करने का, इस समय पढ़ाई पर ध्यान देना होगा, आपकी प्राथमिकता होनी चाहिए। स्वास्थ्य को लेकर भरपूर आनंद लें। सेहत को लेकर आपको अधिक चिंता करने की दोस्तों ज़रूरत नहीं है। ये था जुलाई मंथ का राशिफल मिथुन लग्न या मिथुन राशि वाले जातकों के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।